देश भर में दिल्ली का सदर थाना नंबर वन बना है। आखिर क्यों इसे नंबर वन का यह कब दिया गया है, इस बारे में बात करने के लिए हमारे साथ जिला के डीसीपी सागर सिंह कलसी हैं। सर, आपका यह थाना आखिर कैसे नंबर वन बना है, क्या पैमाना था और क्या आपने ऐसे इंतजाम यहाँ पे किए हुए थे जिसकी वजह से ये नंबर वन बना है?
देखिए, हमारा जो ये यूनियन मिनिस्ट्री जो है, होम मिनिस्ट्री, उनका हर साल एक नंबर वन थाना तकरीबन पंद्रह हज़ार थानों में से वो निकालते हैं, जिसमें अलग अलग पैरामीटर होते हैं। एक क्राइम रेट होता है इलाके का, इलाके में लॉ एंड ऑर्डर की व्यवस्था होता है एक पैरामीटर, एक पैरामीटर जो इन्वेस्टिगेशन, जो केस डिस्पोजल होता है वो होता है। फिर इसके अलावा पब्लिक परसेप्शन और जो पब्लिक एक्टिविटीज़ हैं, जो ग्रीवांस रिड्रेसल है, ये सब होता है। और इंफ्रास्ट्रक्चर और बाकी जो चीज़ें हैं कि थाने में क्या वेलफेयर की जो ज़रूरतें हैं उस लिहाज से क्या क्या मुहैया कराया जाता है। जहाँ तक ये बात है कि इसमें हमने क्या किया, तो ये एक ऐसी मैं इसमें बता सकता हूँ कि पिछले पाँच छः सालों के कम से कम जितने भी हमारे यहाँ के एस एच ओज़ हैं, senior officer, A C P, D C P, even हमारे जो जैसे ये सदर थाना 2020 में दिल्ली का नंबर वन थाना आया था। उसके बाद भी जो वहाँ सीपी सर थे और अभी जो प्रेजेंट सीपी सर हैं, इनका बड़ा स्ट्रेस है कम्युनिटी पुलिसिंग पे। तो हमने जो ये सबकी एक कलेक्टिव जॉइंट एफर्ट है, सीनियर ऑफिसर्स की गाइडेंस है, जिससे कि हमने कम्युनिटी पुलिसिंग पे बहुत ज़ोर दिया। ये एक सेंसिटिव एरिया है, मिक्स पॉपुलेशन है। नागरिक सुरक्षा समिति यहाँ पर है, एक कमेटी है जो कि पिछले 20 साल 25 साल से बड़े अच्छे से वर्क कर रही है। पब्लिक के और जो पुलिस का जो आपस में मिलजुल के इलाके में कोई भी र्यूमर हो, आजकल आप देखते हो ई ज़माना है, साइबर का ज़माना है, र्यूमर्स फैलते हैं, तो ये जो इलाके के रिस्पेक्टेबल्स हैं, जो मौज़ेज़ान हैं, वो सब मिलजुल के बैठ के जो कोई शक शुबा, कोई झूठी बात है, वो सब आपस में डील करते हैं और कहते हैं कि नहीं, हम इलाके में शांति व्यवस्था कायम रखेंगे। पुलिस का पूरा सहयोग रहता है कि पब्लिक को किसी तरीके की ज़्यादा कुछ दिक्कत ना आए, क्योंकि सदर बाज़ार थाना दिल्ली का मेन बाज़ार है। दिल्ली के जो तीन चार मेन बाज़ार है उनमें से सबसे ज़्यादा है, और ख़ास करके पंद्रह अगस्त से छब्बीस जनवरी के बीच में तो यहाँ एक फेस्टिवल सीज़न होता है, शादियों त्योहारों का वक्त होता है, तो यहाँ हमारा यही रहता है कि कम से कम क्राइम हो, तो पुलिस प्रेजेंस काफ़ी हम बढ़ाते हैं।
सर, ये जो सदर बाज़ार इलाका, जैसा आपने बताया कि ये यहाँ पर प्रमुख बाज़ार हैं, तो उनकी सुरक्षा भी जो है कितनी बड़ी चुनौती होती है और कारोबारी आमतौर पर देखे जाते हैं कि पुलिस से नाराज़ रहते हैं, व्यवस्था को लेकर उनके साथ अपराध होता है। यहाँ पर कितनी बड़ी चुनौती है आप लोगों के लिए और कारोबारी कितना सेटिस्फाइड है?
देखिए, दोनों चीज़ें हैं, चुनौतियाँ हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा क्वांटम, जैसे हम कहेंगे फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन, जो खरीद वगैरह और ये सब के चक्कर में लोग कैश लेकर घूमते हैं। लेकिन इसी में मैं अपॉर्चुनिटी ये बोलूँगा कि यहाँ के लोग जो हैं वो हमारी एक साथ में शक्ति है। मैं हम अक्सर यहाँ कहते हैं कि थाने की स्ट्रेंथ डेढ़ सौ दो सौ स्टाफ नहीं है, थाने की स्ट्रेंथ दो लाख आदमी यहाँ का जो रहने वाला है वो सब मिलजुल के हर एक आदमी अपनी तरह एक पुलिसमैन की तरह हमारे साथ जो कोई अगर, क्योंकि अगर क्राइम से ज़्यादा यहाँ एंटी टेरर का बहुत रहता है, मैं ये बताना चाहता हूँ, तो उसमें हमने पब्लिक को बहुत अवेयर किया हुआ है। और पब्लिक हमें कोई शक्की आदमी हो, कोई शक्की कोई मान लीजिए कोई वस्तु है, तो साथ के साथ उनको बीट वाले जो भैया हैं उनके उनका फ़ोन नंबर मालूम है, साथ ही फ़ोन करते हैं जी यहाँ पर इस तरीके की कोई गतिविधि पाई गई है। तो ये मैं यही कहूँगा कि डेफिनेटली यहाँ बहुत भीड़ भाड़ और ये इलाका है, लेकिन जो यहाँ की पब्लिक है उसके चलते हमें काफ़ी सहयोग रहता है और जो मुश्किल है वो आसान हो जाती है।
सर, थाना ये एक ऐतिहासिक भी है, अंग्रेज़ों के ज़माने का थाना है ये सदर बाज़ार। अभी के समय में थाने के भीतर आने वाले लोगों को भी कई प्रकार की सुविधाएं यहाँ पर दी जा रही हैं। किस तरीके की सुविधाएं हैं? जैसे आपने चाइल्ड फ्रेंडली बना रखा है, किस किस तरीके की और सुविधाएं हैं यहाँ पर?
देखिए, ये आपने बात बड़ी इंपॉर्टेंट बताई है। इस थाने का नंबर वन आने में ये भी एक फैक्टर है कि 1861 में दिल्ली में पांच थाने, यहाँ जब आईपीसी बना था 1861 में, तो उस समय दिल्ली में पांच थाने हुए, तो उनमें से एक थाना थाना सदर बाजार था। उसी समय की बिल्डिंग है ये, ये बिल्डिंग डेढ़ सौ साल पुरानी है। उस बिल्डिंग के साथ साथ हमने यहाँ मॉडर्न जो है, यहाँ पर एक हम कियोस्क अभी सेट कर रहे हैं, जिससे कि ऑनलाइन जो ई एफ आई आर होती है या कोई डिटेल चाहिए तो वो भी आके जो पब्लिक आके वो आ, उसी से ही अपनी एफ आई आर या अपनी कंप्लेंट दर्ज कर सकती है, प्रोग्रेस देख सकती है। इसके अलावा हमारे स्टाफ जो है उसकी वेलफेयर के लिए हमने बहुत यहाँ पर एक्टिविटीज़, यहाँ हमारे अंदर आप देखेंगे हॉल में बैडमिंटन कोर्ट है, हमारे एक चिल्ड्रन रूम है, एक लाइब्रेरी है, हमारे पास एक जिम भी है, और इस तरीके से छोटी छोटी काफ़ी फैसिलिटीज़ हैं जो वक्त वक्त पे हम नया भी बनाते हैं। पहले एक योगा रूम भी था।
तो ये सुना आपने डीसीपी सागर सिंह कलसी को, जिन्होंने बताया कि यहाँ पर न केवल अपराध को लेकर काम किया जाता है बल्कि इलाके के लोगों के साथ तालमेल बिठा के चला जाता है, ताकि यहाँ पर ना तो अपराध हो और लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा सुविधाएं दी जा सके। अमित झा, ETV Bharat Delhi.